गायत्री वेदों की जननी है, पापों का नाश करने वाली है, इससे अधिक मवित्र करने वाला अन्य कोई मंत्र, स्वर्ग और प्रिथवी पर नहीं है, गंगा के समान कोई तीर्थ नहीं है, केशों से श्रिष्ट कोई देव नहीं है, गायत्री से श्रिष्ट ना कोई मंत्र हुआ है और ना होगा याग वल्क्य जिस प्रकार पुष्पों का सार शहद दूद का सार घ्रत है उसी प्रकार समस्त वेदों का सार गायत्री है सिद्ध की हुई गायत्री काम धेलों के समाने व्यास जी पुस्तक का नाम गायत्री महात्मे भगवान मनुक अनुसार ब्रह्मा जी ने तीनों वेदों का सार तीन चरण वाला गायत्री मंत्र निकाला गायत्री से बढ़कर पवित्र करने वाला और कोई मंत्र नहीं है रिशिगण ऐसा कहते हैं कि जो मनुष्य नियमित रूप से तीन वर्ष तक गायत्री जगता है वो वेद बढ़ने के फल को प्राप्त करता है गायत्री भू लोग की काम धेनु है यह आत्मा की समस्त छुदा पिपाशाओं को शांद करती है गायत्री को उस पर्ष करने वाला क्या से क्या हो जाता है इसे लिए इसे पारस मड़ी भी कहा जाता है उस तक के कुछ प्रश्न गायत्री महत्मे क्या है गायत्री के जाप से क्या क्या लाब होते है गायत्री जाप के द्वारा पापों से मुक्ति कैसे मिल सकती है भगवान मनु ने गायत्री मंत्र का अर्थ कैसे समझाया यागवलके के अनुसार गायत्री मंत्र क्या है इन सभी प्रश्णों का उत्तर लेकर आपकी समक्ष प्रस्तुत है एक पुस्तक जिसमें गायत्री महत्मे के विशय में बहुत महत्पुन जानकारी दी गई है पुस्तक के कुछ अंश मंदगती, कुमार्ग गामी और अस्थिर मती भी गायत्री के प्रभाव से उच्छ पत को प्राप्त करते हैं फिर संद्गती होना निश्चित है जो पवित्रता और स्थिर्ता पूर्व गायत्री के उपास्ता करते हैं वह आत्मे लाब करते हैं गायत्री मंत्र का निरंतर जब रोगियों को अच्छा करने और आत्माओं की उन्नती के लिए उप्योगी है गायत्री का स्थिर्चित्द और शान्त हिर्दे से किया हुआ जब आपत्ती काल के संकटों को दूर करने का प्रभाव रखता है भारत वर्ष को जगाने वाला जो मंत्र है वह इतना सरल है कि एक ही स्वास में उसका उच्चारण किया जा सकता है वह है गायत्री मंत्र ब्रह्म मुहूर्थ में गायत्री का जब करने से चित्य शुद्ध होता है और हिर्दय में निर्मलता आती है शरीर निरोग रहता है स्वभाव में नम्रता आती है गायत्री बुद्धी को पवित्र करती है बुद्धी की पवित्रता से बढ़कर जीवन में और दूसरा लाब नहीं है इसलिए गायत्री बहुत बड़े लाब की जन्नी है सावित्री सार मात्रो अपी वरम प्रियह सुमंत्रितह सर्व पापानी नश्यंत्री गायत्री जपतो नमह गायत्री जपने वाला समस्त पापों से छूट चाता है फविश्य पुरान जना ये स्तरती तानी तीर्थाने जिनसे पुरुषों के पाप दूर हो जाते हैं और वे इस संसार से तर जाते हैं, उनको तीर्थ कहते हैं, गायत्री के इन तीन अक्षरों में वही तीर्थ विंदिमान हैं, गा, गंगा या यमुना, त्रात्रिवेणी समझनी चाहिए, जो मनुष्य तीन वर्ष तक प्रति दिन गायत्री मंत्र जबता है, वह अवश्य ब्र कड़कर बचाने वाली गायत्री के समान पवित्र करने वाली वस्तु या मंत्र प्रत्वी तथा स्वार्ग में भी नहीं है, पुस्तक के कुछ बिंदू, महा पुर्षों द्वारा गायत्री महिमा का गान, अथ गायत्री महत्मे, गायत्री जाब के लाब, गायत्री से कर दो कर दो कर दो